हेलो फ्रेंड्स तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे top three reasons for API failures. वैसे आप सब api के बारे में तो जानते ही होंगे, लेकिन फिर भी मैं एक ओवरव्यू दे देती हूँ। What is an API? Actually API क्या होता है? एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस। एक एग्जाम्पल से मैं आपको समझा देती हूँ, थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा। आप देखे होंगे कि जब हम कभी किसी एप्लीकेशन या सॉफ्टवेयर पे काम करना चाहते हैं तो वहाँ पे हमें सबसे पहले लॉगिन करना होता है और लॉगिन करने के लिए हमें तीन ऑप्शन दिए जाते हैं, login with Google, login with email और लॉगिन विथ फेसबुक। तो अगर हम इनमें से कभी-कभी आप दो ऑप्शन भी देख सकते हैं, तो जब कभी हम इनमें से कोई सा भी एक ऑप्शन चूज कर लेते हैं और उसमें लॉगिन कर लेते हैं तो हमें वापस यहाँ पे अपने क्रेडेंशियल्स एंटर करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। वहाँ से गूगल या फेसबुक या ईमेल से ही हमारा जो इन्फॉर्मेशन है ये एप्लीकेशन जहाँ पे हम लॉगिन करने के लिए बोला जा रहा है एक्सेस कर लेता है। तो यही काम होता है api का। तो क्या आपने कभी सोचा है कि हम दूसरे एप्लीकेशन पे काम करने वाले हैं और वहाँ से हमें ये तीन अलग फेसबुक, gmail या ईमेल से लॉगिन करने का ऑप्शन दिया जा रहा है, कैसे हो रहा है? ये हो रहा है api के थ्रू। api क्या करता है कि दो या दो से अधिक सॉफ्टवेयर या फिर एप्लीकेशन के बीच में एक ब्रिज क्रिएट करता है, यानी कि दोनों के बीच एक रिलेशन क्रिएट करता है, यानी कि कोई एक दूसरा सॉफ्टवेयर या एप्लीकेशन किसी दूसरे सॉफ्टवेयर के डेटा को एक्सेस कर सकता है। तो ठीक है, तो इसीलिए हमें हर एप्लीकेशन के लिए बार-बार यूजर आईडी, पासवर्ड एंटर करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। हम अगर ऑलरेडी गूगल या फेसबुक पे लॉगिन किए हुए हैं तो वहाँ से ही हमारा इन्फॉर्मेशन दूसरा एप्लीकेशन एक्सेस कर लेता है। तो यही काम करता है api और आजकल छोटी बड़ी हर कंपनियाँ api का यूज कर रही है। तो फ्रेंड्स, बेसिकली api call से या api के हेल्प से हम किसी दूसरे सॉफ्टवेयर का डेटा किसी दूसरे सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन में इजीली एक्सेस कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं top most three API failures के बारे में। तो सबसे पहले जो आता है वो है थिंग्स चेंज क्विकली। इसका मतलब है कि जो हम api call कर रखे हैं, जो api हमारा वर्क कर रहा है, जिस मान लीजिए कि फेसबुक पे हम ईमेल api को कॉल किए हैं, ठीक है। कभी-कभी आपने देखा होगा कि फेसबुक लॉगिन करने के लिए हम ईमेल को लॉगिन कर देते हैं, फेसबुक लॉगिन हो जाता है। इसका मतलब है कि फेसबुक पे ईमेल का api call हुआ है। अब सपोज मान लीजिए ईमेल वाले सॉफ्टवेयर में कुछ चेंजेज होते हैं, तो हम जिस api को कॉल कर रखे हैं अपने फेसबुक में, उसके लिए अब क्या होगा, जो नया से ईमेल में कुछ चेंजेस हुए हैं तो वर्जन चेंज हो गया है, ठीक है। अब नया वाला वर्जन को इम्प्लीमेंट करने के लिए हमें कुछ अलग फॉर्मेटिंग, कुछ अलग सिंटेक्स, कुछ अलग न्यू आर्गूमेंट्स की ज़रूरत पड़ सकती है और हो सकता है कि वो जो api call हुआ है हमारे दूसरे सॉफ्टवेयर में वो अच्छे से काम ना करे, ठीक है, अनएक्सपेक्टेड एरर आ सकता है। ये हो गई सब नंबर वन फेलियर। दूसरा हो गया communication breakdown. Let's talk about communication breakdown.
तो फ्रेंड्स, कम्युनिकेशन ब्रेकडाउन का मतलब होता है कि मान लीजिए हम जिस भी सॉफ्टवेयर, जिस भी प्रोग्राम या किसी सर्विस को एक्सेस करना चाहते हैं तो प्रोग्राम या सर्विस कहीं ऑनलाइन कनेक्टेड है, ठीक है, ऑनलाइन रन कर रहा है, चाहे वो किसी सेम डेस्कटॉप पे हो, लैन पे हो या फिर सर्वर पे हो, ठीक है। अब सपोज मान लीजिए facebook के सॉफ्टवेयर से हम ईमेल वाले सॉफ्टवेयर को या प्रोग्राम को एक्सेस करना चाहते हैं और ईमेल का जो सॉफ्टवेयर है या प्रोग्राम है वो किसी सर्वर पे रन कर रहा है और वो सर्वर किसी भी रीज़न की वजह से ऑफ है, ठीक है। तो ऐसे सिचुएशन में हम ईमेल वाले सॉफ्टवेयर को एक्सेस नहीं कर पाएंगे facebook के सॉफ्टवेयर से, ठीक है। अगर कोई लॉगिन करने जाएगा, लॉगिन विथ ईमेल, और ईमेल का जो सर्वर है या ईमेल का जो भी सर्विस है वो स्टार्ट नहीं है, रन नहीं है, या जहाँ पे हमारा ईमेल वाला सॉफ्टवेयर है वो कंप्यूटर ही बंद है, तो हम ईमेल का जो api है हम उस पर काम नहीं कर पाएंगे। तो यही होता है कम्युनिकेशन ब्रेकडाउन। तो जिस भी api को कॉल किया है हमने अपने प्रोग्राम में, उस प्रोग्राम के सर्विस को या उस प्रोग्राम को या तो लैन में हो या फिर सेम डेस्कटॉप पे ही क्यों ना हो या फिर आईपी एड्रेस पे ही क्यों ना हो, वो कहीं ना कहीं सर्विस को हमें कनेक्ट करना पड़ेगा। अगर किसी भी वजह से कनेक्शन फेल्ड होता है तो हमारा api काम नहीं करेगा। तो फ्रेंड्स, थर्ड api फेलियर का रीज़न है bad data is no excuse. इसका मतलब होता है कि हम जिस api को कॉल किए हैं अपने प्रोग्राम में, यानी कि facebook के प्रोग्राम में, facebook का जो हमारा सॉफ्टवेयर है वहाँ पे अगर हम api call किए हैं ईमेल का, तो हमें नहीं पता है कि ईमेल का जो api है वो किस फॉर्मेट में डेटा एक्सेप्ट करेगा और किस फॉर्मेट में हमें एज अ रिजल्ट डेटा हमें रिटर्न करेगा एज अ रिजल्ट, ठीक है। तो क्या होगा अगर हम किसी दूसरे फॉर्मेट में डेटा सेंड कर दें api को, जो फॉर्मेट api एक्सेप्ट ही नहीं करता है, ठीक है। तो हमें इस बात का ध्यान रखना होगा कि जिस api को हमने कॉल किया है वो डेटा, वो जो api है वो किस फॉर्मेट में डेटा एक्सेप्ट करेगा, ताकि हमें सही सही एज अ रिजल्ट हमें आउटपुट मिल सके। तो यही होता है बैड डेटा। तो फ्रेंड्स, वैसे तो api फेलियर के बहुत सारे और भी reasons है, बट हम यहाँ पे टॉप थ्री api फेलियर्स के बारे में बात किए हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसे ही और भी इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you.